राजस्थान में मंत्रिमंडल विस्तार और फेरबदल का इंतजार कर रहे कांग्रेस के नेताओं के लिए इन दिनों दिल्ली दरबार के विश्वस्त नेताओं के जयपुर दौरे से पहेली अनसुलझी हुई है। चाहे गहलोत कैंप के नेता हो या फिर पायलट कैंप के, अब राजस्थान कांग्रेस में हर कोई सी एम के साथ होने वाली इन मुलाकातों का डिकोड करने में जुटा है। रिपोर्ट आपको दिखाते हैं सुशांत पारिक की।
एक दिन पहले सोनिया गांधी की बेहद करीबी और हरियाणा कांग्रेस की प्रदेश अध्यक्ष kumari shialja के अचानक जयपुर यात्रा के बाद आज राहुल गांधी के बेहद करीबी नेता और कर्नाटक कांग्रेस के अध्यक्ष d k shivkumar की जयपुर आकर अशोक गहलोत से खास मुलाकात सियासी हलकों में चर्चा का विषय बनी हुई है। दोनों नेताओं का इस तरह से जयपुर आना, अशोक गहलोत से मिलकर वापस दिल्ली लौटना बता रहा है कि मकसद केवल मंत्रिमंडल विस्तार और फेरबदल नहीं, मामला इससे कहीं बड़ा है। दोनों नेता आलाकमान का कोई खास संदेश लेकर आए हैं। हालांकि दोनों ही नेता इन यात्राओं को निजी बता रहे हैं।
I don't have any agenda. It is purely a personal meeting. Just for ten, fifteen, twenty minutes, half an hour or one thing. So I come for a personal visit. That's all.
दरअसल कोरोना काल के चलते एक लंबा समय हो गया है जब मुख्यमंत्री अशोक गहलोत दिल्ली नहीं गए हैं। इस दौरान कई बार प्रभारी अजय माकन, संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल, राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष पवन बंसल के अलावा दिल्ली के कई नेताओं ने आकर सी एम से मुलाकात की है। लेकिन उन नेताओं की यात्राओं और मुलाकातों का मकसद स्पष्ट और साफ था। लेकिन kumari shialja और d k shivkumar का अचानक जयपुर आना, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से मिलना और फिर दिल्ली जाना बता रहा है कि इस बार कारण कुछ अलग नजर आ रहे हैं। बड़ी बात तो ये है कि दोनों नेता दो अलग अलग राज्यों के पी सी सी अध्यक्ष हैं। kumari shialja हरियाणा में पी सी सी अध्यक्ष हैं तो d k shivkumar को भी कर्नाटका में पी सी सी अध्यक्ष की जिम्मेदारी दी गई है। kumari shialja के अशोक गहलोत के साथ संबंध अच्छे हैं। राजस्थान में विधानसभा चुनाव के समय स्क्रीनिंग कमेटी के चेयरमैन के तौर पर उनकी भूमिका महत्वपूर्ण रही थी। वहीं कर्नाटका विधानसभा चुनाव के समय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का कांग्रेस को सत्ता में लाने में अहम रोल रहा था। दोनों ही नेता गांधी परिवार के बेहद करीबी हैं। माना जा रहा है कि गांधी परिवार का कोई अहम और खास संदेश अशोक गहलोत के लिए लेकर आए हैं। दरअसल हाल ही में ajay maken jaipur में तीन दिनों तक सत्ता और संगठन को लेकर फीडबैक लेने के बाद राहुल गांधी को मंत्रिमंडल में बदलाव और फेरबदल का पूरा ब्लूप्रिंट सौंप चुके हैं, लेकिन उस पर अभी तक कोई एक्शन नहीं हुआ है।
वहीं दूसरी ओर कहा जा रहा है कि अपने स्वास्थ्य की जांच करवाने के लिए सोनिया गांधी पांच अगस्त को अमेरिका जा रही हैं। उससे पहले मंत्रिमंडल विस्तार और फेरबदल को लेकर अगर फैसला नहीं हुआ तो मामला लंबा अटक जाएगा। ऐसे में सवाल यह है कि क्या फिर d k shivkumar की ये जयपुर यात्रा केवल मंत्रिमंडल विस्तार और फेरबदल को लेकर है? सवाल ये भी है कि आखिर वह कौन सा संदेश है जिसे देने के लिए दो अलग अलग पी सी सी अध्यक्ष को जयपुर आना पड़ा है। Sushant Parekh, Zee Media, Jaipur.
और इस वक्त की बड़ी खबर है, आपको बता दें कि महेंद्रजीत सिंह मालवीय।